नमस्कार दोस्तों, आप जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं कि ElectronicCorporationOfIndiaLimited यानी कि ECIL में 40 पोस्ट खुली हुई हैं और ये GET की पोस्ट है, है ना। और ये भी बता दूं कि ये जो कंपनी है ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की है और ये डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के अंदर एक काम करती है, यानी सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है। और ये जो GET है दोस्तों, 40 पोस्ट जो निकली हुई है ये Graduate Engineer Trainee की है। अब मैं क्या इस वीडियो में आपको ना पूरा स्कैन करूंगा, आपके सारे डाउट, आपके सारे सवालों का जवाब मैं इसमें दूंगा इस वीडियो में, ताकि आप इसे भर सकें, है ना। चालान से लेकर के आपके सिलेबस से लेकर के एक एक चीज़ हम इसमें बात करेंगे, एज वगैरह सब कुछ, कितनी क्या पोस्ट है, कितने डॉक्यूमेंट्स भेजने हैं, क्या करना है, पहले फीस जमा करनी है कि पहले एप्लीकेशन फॉर्म जमा करना है, एक एक डाउट की बात करूंगा। क्योंकि मैं डिस्कशन विद Manoj में सिर्फ कोई भी चीज़ को ऐसा नहीं कि सिर्फ बताता हूँ, उसको मैं पूरा एक्सप्लेन करता हूँ, ठीक है। तो और यही वजह है कि मैं आपसे कहता हूँ कि इस चैनल को सब्सक्राइब और, अ, जो बेल आइकन है दोस्तों, ये यूट्यूब ने आपको फीचर दिया है ताकि कोई यूट्यूब का वीडियो अगर आपको पसंद है वो आपसे छूट ना जाए। क्योंकि ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर इसका बहुत महत्व है डेट का और आपके सब्सक्राइब होने का, क्योंकि अगर यहाँ आपसे छूटा वीडियो तो आपसे पूरी की पूरी VACANCY और आपका पूरा कैरियर छूटेगा, ठीक है। और देखिए दोस्तों, मैं बाकी यूट्यूबर्स की तरह हल्ला करके यहाँ पर छोड़ नहीं देता हूँ, मैं पूरा एक्सप्लेन करता हूँ उस चीज़ को, है ना। एक एक, चाहे वो कोई भी कास्ट की बात हो या सर्टिफिकेट की बात हो, आप कहीं से भी हो, है ना, एक एक डाउट, मतलब एक एक, ठीक है, साइज से लेकर के फोटो के सिग्नेचर के सब कुछ मैं यहाँ पर बताता हूँ। कैसे फॉर्म भरा जाएगा वो भी मैं यहाँ पे बताऊंगा। चलिए शुरू करते हैं यहाँ पर, है ना। पहले तो मैं इसको जरा हटा लूँ, और मैंने जैसे कि आपको बताया GET की पोस्ट है तो उसको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए सबसे पहले हम चलते हैं अपने, आ, आपको थोड़ा सा मैं बता दूं इस, आ, कंपनी के बारे में जो आप यहाँ पर अभी देख रहे हैं, ठीक है। ये मैंने कर दिया ऐसे जूम, आप देख रहे हैं मैंने सारा पढ़ लिया, बहुत सारे पीडीएफ, 10 पीडीएफ है इसके, है ना, 10 के 10 पीडीएफ मैंने पढ़ लिया आपके लिए। तो ये रिक्रूटमेंट है, आपको दिख गया होगा Graduate Engineer Trainees की, है ना। और किसके थ्रू है आप देख सकते हैं, ये GATE के थ्रू है, ठीक है। अगर किसी के पास GATE का वैलिड स्कोर कार्ड है 2022 का तो वो इसे भर सकता है। और यहाँ पर कोई दूसरी स्ट्रीम नहीं हो सकती, यहाँ पर जो स्ट्रीम बताई गई सिर्फ वही भर सकते हैं। तो कौन सी स्ट्रीम है मैं अभी बताऊंगा आपको, ठीक है, कैसे बटी हुई है और हर कैटेगरी के लिए बटी हुई है, ठीक है। अब देखिए कंपनी क्या करती है, मैं थोड़ा सा बता दूं ताकि आपको समझ में आए ये क्या करती है दोस्तों। इसके स्ट्रेटेजिक सेक्टर्स हैं, आपको मालूम हो गया कि ये एक, अ, इलेक्ट्रॉनिक्स की, अ, इलेक्ट्रॉनिक्स वाली कंपनी है, आपको दिख रहा होगा इलेक्ट्रॉनिक्स कॉर्पोरेशन। तो बनी बात है, इसमें nuclear, defence, security, aerospace, information technology, telecom and e governance, इन सब पे काम करती है, ठीक है। इसके बहुत सारे प्रोडक्ट बनते हैं, जैसे कि सॉलिड स्टेट टेलीविजन है, डिजिटल कंप्यूटर है, कॉकपिट वॉइस रिकॉर्डर्स है, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन ईवीएम जो आप सोचते हैं वो भी यही बना रहे हैं, programming, programmable logic controllers, earth station, deep space network antennas बनाते हैं ये, और रिसर्च एंड डेवलपमेंट में दिन भर काम करते हैं, ठीक है। ये भी बता दूं कि इसमें अगर GATE स्कोर से काम हो रहा है तो आपका जो इंटरव्यू होगा उसके लिए आपको जाना होगा हैदराबाद, ठीक है। हैदराबाद में इंटरव्यू होगा, ये तो बात क्लियर है, मतलब वहीं जाना है, पर्सनल इंटरव्यू के लिए बुलाएंगे, कोई रिटर्न एग्जाम नहीं है, क्योंकि अगर GATE स्कोर पर कुछ होता है तो GATE स्कोर से ही मेरिट बनेगी, ठीक है। तो और जो मेरिट बनेगी दोस्तों मैं बता दूं आपको, GATE के स्कोर कार्ड से और दूसरा आपकी पर्सनल इंटरव्यू से, इन दोनों को मिला करके मेरिट की लिस्ट तैयार की जाएगी, ठीक है। तो इसको आपको ध्यान रखना। और आपका पर्सनल इंटरव्यू हैदराबाद में होगा तो हैदराबाद आपको जाना है, ठीक है। और बाकी जो भी है रे आपका फेयर चार्ज जो भी आप लगता है वो आपको ये रियम्बर्स कर देंगे, उसके बारे में सब कुछ मैं बताऊंगा आपको। तो ये यंग इंजीनियर्स मांग रहे हैं अपने हेडक्वार्टर्स में नौकरी करने के लिए, खासतौर पे हैदराबाद में, और बाकी जगह भी भेज सकते हैं, पोस्टिंग कहीं भी हो सकती है, ठीक है। किस किस एरिया में मांग रहे हैं भैया, एरिया ऑफ मैन्युफैक्चरिंग है दोस्तों, इसमें इनको चाहिए, है ना, डिजाइन एंड डेवलपमेंट है, इसमें इनको चाहिए, प्रोजेक्ट है, मार्केटिंग है, प्रोडक्शन है, CBRN system है और क्वालिटी एश्योरेंस है। तो इन सब में इनकी रिक्वायरमेंट है, ठीक है। और अब चलिए मैं आपको थोड़ा सा इसकी एक एक डिटेल बताऊंगा, ठीक है। अब आता सबसे पहले यहाँ पर पोस्ट की डिटेल क्या है, पोस्ट की डिटेल, ठीक है। तो आपको देखना है कि GET पोस्ट का नाम है जो यहाँ पे लिखा भी है, और मुझे लगता है कि मुझे रेड पेन ले लेना चाहिए क्योंकि यहाँ पर ये दिखेगा नहीं, ठीक है। चलो चलो चलो, बहुत बढ़िया। अच्छा, ये एडवर्टाइजमेंट नंबर भी याद रखना क्योंकि इससे बहुत, और याद रखिए अगर आपको कहीं कोई दिक्कत आ जाए ना तो इन्होंने फोन नंबर दिए, एक नहीं दो दिए, साढ़े नौ से चार के बीच में आप उनको कॉल करो, ये आपकी पूरी जितनी भी दिक्कत है सब सॉल्व कर देंगे। एक एक DOUBT, आप कुछ भी DOUBT पूछो, आपको फॉर्म भरने में दिक्कत है या क्या है, या फॉर्म नहीं खुल रहा, या बहुत सारी दिक्कतें जो हो जाती है वो वाली, ठीक है। अब देखिए अपर एज लिमिट दोस्तों पच्चीस साल की है, ठीक है। अब बात यह कि इसमें कई लोग परेशान होते हैं, सर मैं पच्चीस साल का हो गया लेकिन डेट ऑफ बर्थ, तो आपको हमेशा ना इससे नोट करना है, ठीक है। चौदह पाँच दो हज़ार बाईस, इससे कैसे नोट करोगे उस बात को आप समझ लो थोड़ा सा। जैसे मान लो आ, कि कोई पच्चीस साल का है या नहीं, ये देखना है, तो आपको इतना ध्यान रखना है कि ये लास्ट डेट तेईस अप्रैल, सॉरी तेईस अप्रैल से ये फॉर्म शुरू हो चुका है दो हज़ार बाईस के, और ये चलेगा चौदह मई दो हज़ार बाईस तक, है ना। और चौदह मई दो हज़ार बाईस को ही इन्होंने डेट ऑफ बर्थ की लिमिट बनाई है, ठीक है। इसका मतलब यह है कि अगर सपोज करिए कोई इसके बाद पैदा हुआ है पंद्रह मई दो हज़ार बाईस, ठीक है, तो अब ये तो भाई एलिजिबल ही नहीं है ना, सीधी सी बात है, ये एलिजिबल नहीं है। तो आपको ये देखना दोस्तों, अपनी एज देखिए, आप कोई भी डेट ऑफ बर्थ से हो, ठीक है। मैं बोलता हूँ मान लो कि आप हैं चौदह मई, चौदह मई और ले लो आप चौदह, आप चौदह मई उन्नीस सौ बयानवे, नाइनटीन नाइन्टी टू, ठीक है। अब आप ये देखो कि यहाँ से गिनना शुरू करो, आप क्या चौदह मई से चौदह मई तक की बोल रहा हूँ मैं आपसे, ठीक है। तो आप यहाँ से गिनना शुरू करोगे तो इसमें दस साल जैसे जोड़ेंगे अपन तो कहाँ तक पहुंचेंगे अपन, दो हज़ार दो तक, ठीक है। और दस जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा भैया, दो हज़ार बारह हो जाएगा, है ना, दो हज़ार बारह हो जाएगा, ठीक है। तो कितने साल हो गए, ये दस, ये दस हो गए बीस साल, और ये दो हज़ार बाईस तक आप समझ रहे हैं तीस साल का हो गया वो बंदा, मतलब आप अप्लाई नहीं कर सकते, समझ गए। तो इस तरह से आपको अपने जो एज की है उस चीज़ को नापना है और वो देखना है ध्यान से, ठीक है। तो लास्ट डेट तक है, ये आपको ध्यान रखना है। बाकी कोई भी क्वेरी होगी तो मैं आपको बता चुका हूँ वो नंबर कहाँ मिलेगा आपको, वो मैं अभी दूंगा आपको, ठीक है, उसकी चिंता नहीं करेंगे। अब क्वालिफिकेशन क्या है, कौन कौन सी पोस्ट है, पोस्ट की बात हो रही थी तो देखिए इतने डिसिप्लिन है भैया जो कि GATE स्कोर कार्ड के हिसाब से होंगे, ठीक है। आपके GATE स्कोर कार्ड से ही आप शॉर्ट लिस्ट होंगे।
तो ये रहा। और याद रखो अभी तो ऑनलाइन एप्लीकेशन भरना है और फिर आपको आ, क्या कहते हैं पेमेंट भी करनी है। अब कई लोग इसमें ये कंफ्यूज है कि सर पहले पेमेंट करनी है कि पहले ऑनलाइन एप्लीकेशन करना है, तो हम ये बताऊंगा इसके बारे में कि क्या है। पहले पोस्ट सुन लीजिए। ईसी वाले की ब्रांच खाली है भैया, 21 पोस्ट खाली है, MECHANICAL से 10 पोस्ट खाली है और COMPUTER SCIENCE से 9 पोस्ट खाली है। इस तरह से टोटल हो जाती है 40 पोस्ट, ठीक है। अब इसके लिए क्वालिफिकेशन इतना है कि आपने तो B.E/ B. Tech किया हो किसी भी यूनिवर्सिटी किसी से भी, लेकिन वो तीन ही ब्रांच होनी चाहिए बस, या तो इलेक्ट्रिकल, ये जो ईसी वाली है इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन, और दूसरा MECHANICAL और दूसरा COMPUTER SCIENCE, बस यही ब्रांच वाले अप्लाई कर सकते हैं। इन्होंने साफ साफ बोल दिया और कोई अप्लाई नहीं कर सकता। और यहाँ ध्यान सुन लीजिए, ये जो परसेंटेज लिखा है ना, इतना परसेंट आपका होना चाहिए सेमेस्टर का, पूरे सेमेस्टर का मिला करके एग्रीगेट का, ठीक है, कितने 65%। और ये किसके किसके लिए, जनरल के लिए है, ओबीसी के लिए है और EWS economic weaker section के लिए, ठीक है, ये इनके लिए इतना परसेंट है। सर एससी एसटी के लिए कितना है? एससी एसटी और जो फिजिकली हैंडीकैप लोग हैं इनके लिए भैया कहा गया है कि आप साठ परसेंट के आसपास कुछ है इनका, है ना। मैं और क्लियर अभी बताऊंगा अभी इस वीडियो के अंत में, ठीक है। अब क्या होता है, कई बार लोग अलग अलग ब्रांचेस, जैसे ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग अलाउड नहीं है, मैकेट्रॉनिक्स से किसी ने किया अलाउड नहीं है, कंस्ट्रक्शन से किया अलाउड नहीं है, समझ गए भैया। मतलब कहने का मतलब है या तो कई लोग डुअल कर लेते हैं, एक डिग्री कर ली फिर दूसरी कर ली, दोनों कॉम्बिनेशन, तो ना डुअल अलाउड है ना कॉम्बिनेशन अलाउड है, है ना। कुल मिलाकर के MECHANICAL मतलब MECHANICAL रहेगा, उसका मतलब कतई यहाँ पे ऑटोमोबाइल से नहीं है, मैकेट्रॉनिक्स से नहीं है। कई लोग सोचते हैं ना सर मैं यहाँ से ये MECHANICAL की तो ब्रांच है, ब्रांच है MECHANICAL की, लेकिन उन्होंने साफ साफ मना कर दिया कोई दूसरा नहीं, MECHANICAL इंजीनियरिंग मतलब प्योर MECHANICAL इंजीनियरिंग आपने की हो, ठीक है, सिर्फ वही अलाउड है और कुछ भी अलाउड नहीं है। चलिए अब मान लीजिए कि सर फाइनल ईयर वाले क्या करेंगे, तो फाइनल ईयर वाले भी इसे दे सकते हैं, बस उनको करना इतना है कि उनको अपनी डिग्री सर्टिफिकेट है ना, या तो फिर ऐसे ही वो जो लास्ट होती है ना, लास्ट सेमेस्टर की जो मार्कशीट होती है, है ना, कंसोलिडेटेड लिखा है marksheet specifying their final percentage of marks, इसमें मार्क्स लिखे हुए हैं, जो मार्कशीट लास्ट वाली आएगी वो आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पर दे देना चाहिए। अब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कब होगा, देखो पूरी प्रोसेस सुन लो। पहले तो आप क्या करोगे, ऑनलाइन फॉर्म भर दोगे, ठीक है, ऑनलाइन फॉर्म, और ये वही लोग भर पाएंगे जिनके पास GATE स्कोर कार्ड है दो हज़ार बाईस का, ठीक है, और 25 साल इनकी उम्र है। बाकी जो छूट मिलती है वो मिलेगी, जैसे कि एस सी एस टी को मिलती है पाँच साल की छूट, ओबीसी को मिलती है भैया तीन साल की छूट, तो ये जो छूट है ये मिलती रहेंगी। और फिजिकली हैंडीकैप को मिलती है दस साल की छूट अगर वो जनरल से है तो, है ना, यही मिल जाएगी उसे तेरह साल की छूट अगर ओबीसी से है तो, और यही उसे मिल जाएगी पंद्रह साल की छूट अगर वो एस सी एस टी से है तो, ठीक है। अगर जम्मू एंड कश्मीर का भी बंदा है तो भी उसे मिल जाएगी पाँच साल की छूट, लेकिन उसके लिए उसे डोमिसाइल दिखाना पड़ेगा कि वो जम्मू कश्मीर का है, समझ गए। तो इस तरह से कुछ बातें होती है। अब किसको फीस नहीं देनी है अभी मैं बता देता हूँ आपको। देखो फीस जो है सिर्फ जनरल, ये जो लिखे थे मैंने अभी, है ना, फीस जो है सिर्फ जनरल वालों को, ईडब्ल्यूएस वालों को और आपके इकोनॉमिक, ये इकोनॉमिक वीकर सेक्शन हो गया, और ओबीसी वालों को, इनको देनी है पाँच सौ रुपये की फीस। बाकी एससी वाले, एसटी वाले, फिजिकली हैंडीकैप जो लोग होते हैं उनको नहीं देनी है। और ऐसे एम्प्लॉय जो पहले से ही इस संस्था में काम कर रहे हैं इलेक्ट्रॉनिक्स में, पहले यहाँ के जो एम्प्लॉय हैं अगर वो इस फॉर्म को भर रहे हैं तो उनको फीस देने की जरूरत नहीं है। तो फीस सिर्फ इन, इनको देना, ये मैंने बता दिया। इनके परसेंटेज मैंने आपको बता दिए, एज में कितनी कितनी छूट मिलती है वो सब मैंने आपको बता दिया है, समझ गए। और अब देखिए मैं पूरी प्रोसेस बता रहा था, ठीक है। तो ये बात हो गई आपको कि GATE स्कोर कार्ड पे ऑनलाइन फॉर्म भरना है आपको, ठीक है। जैसे आप फॉर्म भर देंगे तो आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा, क्योंकि GATE स्कोर कार्ड डाला होगा आपने, ठीक है। तो आपके GATE स्कोर कार्ड पे आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा, फिर आपको इंटरव्यू के लिए कॉल लेटर भेजा जाएगा, है ना। अब ये उन्हीं को भेजा जाएगा जो शॉर्टलिस्ट हो जाएंगे भैया, ठीक है। उनको कॉल लेटर भेजा, उनको कहाँ बुलाया, उनको हैदराबाद बुला लिया, ठीक है। तो अभी आपका यहाँ पे क्या होना है, पर्सनल इंटरव्यू होना है। लेकिन पर्सनल इंटरव्यू से पहले ये आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करेंगे। अब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपकी टेंथ ट्वेल्थ ओरिजिनल होगी, सारी ओरिजिनल लेके पहुंचनी है आपको, टेंथ की, ट्वेल्थ की, अपने पूरे ग्रेजुएशन की, अगर कहीं कुछ काम किया है तो उसकी एक्सपीरियंस की, इन सब की, ठीक है, ये सब ओरिजिनल में लेके जाना है। अभी तो अपलोड भी करना है, याद रखिए ऑनलाइन में ये सारे अपलोड भी करने हैं, स्कैन कॉपी इनकी अपलोड भी होगी। और जब आपको कॉल लेटर आएगा पर्सनल इंटरव्यू के लिए तो आपको इसको लेकर के भी जाना है, है ना, और सारे ओरिजिनल, और सिर्फ ओरिजिनल नहीं जाएंगे, ओरिजिनल के साथ उनकी फोटोकॉपी भी जाएगी। जितने डॉक्यूमेंट आप लेकर के जाएंगे ओरिजिनल में, उन सब की दो दो फोटोकॉपी करा लेना, पूरा सेट बना लेना दो दो फोटोकॉपी का, और दोनों फोटोकॉपी में अपने सिग्नेचर जरूर कर देना, सेल्फ अटेस्टेड कहते हैं इसको, ठीक है। और फोटोज कुछ लेकर के जाना, बिना फोटो के मत पहुंच जाना, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अब हालांकि लेके वहां बहुत जाना है, बहुत कुछ जाना है, एप्लीकेशन फॉर्म भी वहां पर लेकर के जाना है, वहां पर जो फीस सबमिट करी है उस फीस की कॉपी भी लेकर के जानी है, ठीक है, ये दोनों जाएंगे ही जाएंगे, है ना, और इनकी फोटोकॉपीज भी जाएगी, इन सब पे साइन भी होगा। तो इतना कुछ लेके जाओगे तो पहले डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करेंगे, इसमें कास्ट सर्टिफिकेट, आपके, आपकी हर एक चीज चेक कर लेंगे इसमें, ठीक है। कास्ट सर्टिफिकेट वगैरह अगर किसी का है तो वो चेक कर लिया जाएगा, एप्लीकेशन फॉर्म देखेंगे कि लाया कि नहीं आया, अभी पूरे डॉक्यूमेंट कौन कौन से ले जाने सब मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। और पर्सनल इंटरव्यू फिर इसके बाद ही होगा आपका, ठीक है। और मैंने आपको बता दिया है कि जो मेरिट तैयार होगी वो आपकी GATE स्कोर कार्ड और पर्सनल इंटरव्यू पे होगी। क्या इतनी बात समझ में आ गई आपको? तो कहने का मतलब है कि ये जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है ना, तो जो फाइनल ईयर वाले हैं उनको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में ही अपने फाइनल ईयर की मार्कशीट दिखानी पड़ेगी, अगर वो फाइनल ईयर में है और वो अप्लाई कर रहे हैं तो, ठीक है, फाइनल सेमेस्टर की दिखानी पड़ेगी। और उसमें भी याद रखिए आपके परसेंटेज जो है, अगर आप जनरल से हैं तो सिक्सटी फाइव परसेंट से कम नहीं होना चाहिए, और बाकी इधर उधर से हैं तो मैं अभी इनका बता रहा हूँ, है ना, थोड़ा सा नीचे बताऊंगा मैं आपको। चलिए, तो आपको दिख गया होगा कि यहाँ पे परसेंटेज की बात की गई है। और इन्होंने ये भी कहा है भैया कि सीजीपीए वाले, सीजीपीए वाले जिनको सीजीपीए में सिस्टम में मिला इनको भी परसेंट में ही दिखाना है, और मतलब इनके जो भी सीजीपीए हैं इनको परसेंटेज में कन्वर्ट करना है। और ये कौन करेगा, ये आपका कॉलेज करेगा, आपका यूनिवर्सिटी करेगा। तो आपको अपने हेडमास्टर के पास पहुंचना है और उनको बोलना है सर मेरे सीजीपीए को इसके परसेंटेज में कन्वर्ट कर दो, और आप जो भी फॉर्मूला लगा रहे हो उस, उसको मुझे जरा सर्टिफिकेट दे दो उसका, क्योंकि ये सर्टिफिकेट आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में दिखाना पड़ेगा। इनकेस मान लो आपके कॉलेज में सिस्टम ना हो कि सीजीपीए से हम परसेंट में नहीं कन्वर्ट करते, बिल्कुल नहीं होता है, तो फिर आपको क्या करना है कि इस बात का भी प्रमाण लेकर के आना पड़ेगा कि यहाँ पर कोई भी कन्वर्जन नहीं होता है सीजीपीए से परसेंटेज का। क्या आपके समझ में आ गया? अगर कन्वर्ट होता है तो किस फॉर्मूले से, तो उसका एक सर्टिफिकेट लगेगा, वो हेडमास्टर खुद ही समझ जाएंगे। जब आप बोलेंगे ना उनसे तो आपको खुद ही बना के दे देंगे, तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। और अगर नहीं होता होगा तो तो भी उनको ये बना करके देना पड़ेगा कि ऐसा कुछ नहीं होता, हमारे यहाँ कोई कन्वर्जन नहीं होता, तो, तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, समझ गए इस बात को? चलिए भैया, और अब यहाँ पर बता देता हूँ, ये देखो ये ये जो लिखा है ना सीजीपीए वाली बात, ये मैंने आपको बता दी। अब कितना जो है तनख्वाह मिलती है, इतनी तनख्वाह मिलती है आपको, एक साल के पीरियड के लिए रखा जाएगा, बॉन्ड भी भरवाया जा रहा है, ठीक है। और कम से कम जो बॉन्ड है वो चार साल का है दोस्तों, बॉन्ड जो है वो चार साल का है, जिसमें से एक साल तो आपकी ट्रेनिंग हो गई और तीन साल आपको एज अ इंजीनियर वहां काम करना पड़ेगा, ठीक है। अगर आपने ये तोड़ा है ना तो आपको चार लाख रुपए का फाइन भरना पड़ेगा, ठीक है। और ये बॉन्ड आपको मालूम है ना कैसे होता है, स्टैम्प पेपर पे आपको सौ रुपए का स्टैम्प पेपर आता है, उस पर आपको हस्ताक्षर करने पड़ेंगे उनके साथ, ठीक है। इसे कहते हैं श्योरिटी एंड इंडेमनिटी बॉन्ड, ठीक है, जो कि नॉन जुडिशियल स्टाम्प पेपर पे सौ रुपए के स्टाम्प पेपर पर साइन होगा। चार साल का ये बॉन्ड रहेगा, आप चार साल के पहले अगर छोड़ेंगे तो चार लाख रुपए का आपको भैया चालान कट जाएगा। आप समझ गए मेरी बात? चलिए भैया, तो ये थी हमारी पोस्ट डिटेल। अब आगे चलते हैं हम। अब ये Important Date है, इंपॉर्टेंट डेट्स पर अब नजर डाल लीजिए कि क्या क्या है। तो ये मैंने आपको बता दी थी कि तेईस अप्रैल है, है ना, जो भरने की डेट है वो तेईस अप्रैल है, शुरू हो जाती है तेईस अप्रैल से और चौदह मई तक आप भर सकते हैं, ठीक है। और ये देखिए यहाँ पे लिखा है ना availability of interview call letter, ठीक है। इंटरव्यू का जो कॉल लेटर है वो आपको कम्युनिकेट मेल के थ्रू किया जाएगा। तो जब आप एप्लीकेशन फॉर्म भरें, ठीक है, जब आप एप्लीकेशन फॉर्म भर रहे हो तो उसमें मेल आईडी अपनी बिल्कुल सही देना। अब बोले कोई कि मेरे पास मेल आईडी नहीं है, तो भैया पहले तो मेल आईडी बनाओ, ठीक है, क्योंकि बिना मेल आईडी के ये आपसे कांटेक्ट नहीं करेंगे, ध्यान रखेंगे। तो ये आपको कॉल इंटरव्यू कॉल लेटर जो है ये आपको भेज देंगे यहाँ, और आपको मेल में ये बता देंगे कि कॉल लेटर आ गया है। तो अब आपको क्या करना पड़ेगा, आपको इनकी साइट पे जाना पड़ेगा। ये दिख रही है आपको careers dot E C I L dot co dot in, इस पे जाना होगा। इस पे आप जैसे ही जाएंगे, अगर वो आ गया होगा एडमिट कार्ड तो वहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन लिखा होगा। तो आपको क्या करना पड़ेगा, अपने एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ भरना पड़ेगा। एप्लीकेशन नंबर कैसे मिलेगी सर, जो एप्लीकेशन आप भरेंगे ना तो जब वो फाइनल सबमिट हो जाएगा तो एक एप्लीकेशन नंबर जनरेट होगा, तो उसको अपने पास सेफ रखना है हमेशा। पूरा प्रिंट आउट निकाल लेना, उसको प्रिंट आउट निकाल करके तीन चार कॉपी कर लेना। ऐसी जो फीस भरोगे ना आप उसकी भी प्रिंट आउट निकाल करके कॉपी कर लेना पूरा, है ना, सब कुछ, क्योंकि ये बाद में काम आता है। कई बार पैसे कट जाते हैं और फॉर्म भरा है कि नहीं भरा है पता नहीं चलता, तो इसीलिए इन्होंने क्वेरी नंबर भी दिया हुआ है अपना, ये कोई दिक्कत है तो आप हमको कांटेक्ट कर लीजिए, समझ गए। और इंटरव्यू की डेट वगैरह ये सब बताएंगे, अभी इन्होंने कुछ नहीं बताया। देखिए टाइम आप कमेंट करके इससे मैं परेशान मत होना, मैं साफ साफ बोल रहा हूँ, ना टाइम बताया है, ना वेन्यू बताई है, ना डेट बताया है, ठीक है। ठीक है, वेन्यू जरूर क्लियर है कि हैदराबाद में होगा, है ना। आ, बाकी अगर कुछ चेंज हुआ तो इनके हाथ में, आपको मालूम है ना, इनके एक पॉइंट में लिखा होगा कुछ भी चेंज हम कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन अभी के लिए जो बताया वो हैदराबाद में है सारा इंटरव्यू, है ना। पोस्टिंग कहीं भी कर सकते हैं, लेकिन हैदराबाद में इंटरव्यू होगा, ऐसा इनका कहना है अभी, ठीक है। तो ज़्यादा परेशान नहीं होंगे और ये सारी जानकारी वो दे देंगे आपको, ठीक है। और अगर कुछ भी इसमें बदलाव आता है दोस्तों तो वो इसी साइट पर आएगा, तो आप चिंता मत करो, आपको कुछ भी नहीं झांकने की जरूरत है। मैं यहाँ पर बैठा हूँ डिस्कशन विद Manoj में, Manoj शुक्ला, और मैं आपके लिए वो वीडियो पहले ही बना के ला दूंगा, आपको इन्फॉर्म कर दूंगा, ठीक है। लेकिन बात वही कि ये मैं वीडियो तो बना दूं लेकिन आप तक नहीं पहुंचे तो मतलब क्या है। तो आपको आप तक पहुंचे उसके लिए क्या जरूरी है दोस्तों, आप तक पहुंचे उसके लिए जरूरी है कि आप यहाँ पर सब्सक्राइब और बेल आइकन जरूर करके बैठे, क्योंकि ये देखिए बिल्कुल मेरे लिए नहीं है, ये आपके लिए। ये मैं जो बोलता हूँ ना, ये मुझे मेरे लिए कुछ भी नहीं चाहिए, ये आपके लिए होता है दोस्तों। अब मैंने वीडियो बनाया आपके लिए और आप ही तक नहीं पहुंचे तो उसका कोई मतलब है क्या, आप ही बताइए मुझे। समझ गए आप सभी के सभी, बहुत बढ़िया, चलिए ठीक है। और ये देखो कोई भी क्वेरी के लिए इस पर आप मेल कर सकते हो, ये देखो लिखा है इन्होंने H R recruitment at the rate E C I L dot com, है ना। तो इसको याद रखो, इस पर कुछ भी आप भेज सकते हो। चलिए अब आगे चलते हैं हम, हमने डेट की बात कर ली। अब बात करते हैं दोस्तों कि कैसे प्रोसीजर, मैं आपको पूरा प्रोसीजर यहाँ पर दिखाने वाला हूँ कि कैसे आपको इस फॉर्म को भरना है, ठीक है। तो यहाँ पर बता रहा हूँ मैं, तो उसको बहुत ध्यान सुनना। देखिए एक एडवर्टीजमेंट नंबर होगा, उसको आपको क्लिक करना है, ठीक है। कुछ भी उसका नंबर हो सकता है। अभी कैसे मिलेगा, ये जो है ना, ये लिंक ये मैं दे रहा हूँ, है ना, Apply Online लिखा होगा, कहाँ पर लिखा होगा, ये जो अपन वीडियो पढ़ रहे हैं ना, इसके डिस्क्रिप्शन में जब आप जाओगे तो Apply Online लिंक दी होगी मैंने, ठीक है। उसमें क्लिक करना, क्लिक किया, ऐसा सेम पेज खुलेगा, ठीक है। मैं अभी आपको दिखा भी दूंगा उस चीज को, ऐसा सेम पेज खुलेगा, है ना। नहीं तो एक काम करो, मैं दिखाता हूँ आपको, चलो, है ना। ये यहाँ पर आ गए हम, ठीक है। अब ये देखो, ये ये इसी की साइट है इनकी पूरी की पूरी, ठीक है। और मैं यहाँ पर आ, ये ये दिख रहा है अप्लाई, मैंने अप्लाई पे क्लिक कर दिया। अब देखो एक विंडो ओपन हो रही है, अब आपको दिख रहा है यहाँ पर ये सब कुछ छोटा छोटा सा दिख रहा है, है ना। थोड़ा सा अगर मैं आपके लिए बड़ा करने की कोशिश करूँ, हाँ ये देखो बड़ा हो गया, ठीक है। अब ये देखो, ये जैसे ही खुलेगा ना तो आपको क्या करना है यहाँ पर बहुत ध्यान सुनिए। आपको ये किया, अब कौन सा वाला अप्लाई कर रहे हैं अपन, जैसे ये अप्लाई कर दिया, ठीक है। ये करने के बाद एक सेकंड इसको इधर कर दो। अब कौन सी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो वो बता दो, तो Graduate Engineer Trainee के लिए अप्लाई कर रहा हूँ, उसको क्लिक कर दिया, ठीक है। अब ये देखो दिख रहा है आपको नीचे कुछ ओपन हुआ है, ठीक है। थोड़ा सा स्मॉल करूँ, एक सेकंड है ना, जूम, ये हाँ अब हो गया भाई, थोड़ा सा जूम होने में दिक्कत दे रहा था, ठीक है। अब आपको दिख रहा है नीचे सारी फील्ड खुल गई है, है ना। तो अब आपको यहाँ पर अपना डेट ऑफ बर्थ डाल देना है, जो भी डेट ऑफ बर्थ है। फिर यहाँ पर ये देखो जरा, ये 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 जो है ना, ये ये सारे एरिया में अपने फुल क्या कहना चाहिए, अपने नाम, अपना जेंडर, ये दिख रहा है आपको। यहाँ पर एक एक चीज़ आप सब भर देना और फिर इसको वैलिडेट कर देना। जैसे ही पूरा हो जाए पर्सनल वैलिडेट पूरा कर देना, ठीक है। पूरा मैरिटल स्टेटस सब यहाँ पर जो दिख रहा है ना आप सब कर लोगे, ठीक है। जैसे इसको आगे कर जाओगे तो नीचे आपको दिख रहा है आपको अपनी एड्रेस डालना है। अगर आपका परमानेंट एड्रेस ये ये वाला एड्रेस और ये वाला एड्रेस सेम है तो यहाँ कॉपी कर देना, ये पेस्ट हो जाएगा यही की यही, ठीक है। अपनी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन प्राइमरी वो सारी भर देना, नेम ऑफ डिग्री कौन सी है, ब्रांच स्पेशलाइजेशन, ये सारा कुछ समझ गए ना, यही सब कुछ वहाँ मैं दिखाने वाला हूँ आपको, है ना। अब ये देखो GATE स्कोर का ये दिख रहा है ना, एग्जाम रजिस्ट्रेशन, इसमें क्या मांगा है कि किस समय GATE क्वालिफाइंग ईयर 2020, तो यहाँ पर बताना है कि हाँ वही है। रजिस्ट्रेशन नंबर होगा GATE कार्ड का वो लिखा होगा, ठीक है। डिसिप्लिन कौन सी है आपकी, जैसे कि MECHANICAL है तो वो लिखो, है ना, ECE है तो वो लिखो और सीएससी है तो वो लिख दो, ठीक है। और इसको फिर वैलिड, सबको वैलिडेट जरूर करना है आपसे, ठीक है। अब यहाँ देखो जरा, यहाँ पर बोला है कि टेंथ एसएससी एक्सक्लूडिंग क्वालिफिकेशन मेंशन्ड अबव। अब यहाँ पर 10वीं और 12वीं का आपको मार्क्स यहाँ पे भरना है तो भर दो। तो पहले आपको टेंथ का भरना है, उसके बाद आपको ट्वेल्थ का भरना है, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर फॉलो करना है, ठीक है। और अब बाकी यहाँ पे ऐड कर देना, लेकिन वो ऐड मत करना जो ऊपर बता दिया आपने, ठीक है। कौन सा वाला, ये ये बता रहा हूँ मैं, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, ठीक है, है ना, समझ गए होगे आप, है ना। तो खैर ये तो जैसे जैसे भरोगे समझ में आता जाएगा, लेकिन मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। और फिर यहाँ पर दोस्तों दिख रहा है आपको, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, इसने बोला है कि SBI payment details of online form. अब इसका मतलब क्या है सर, ये तो हम यहाँ पहले भरेंगे, ये तो अभी तो भरा ही नहीं हमने, फीस नहीं है। इसका मतलब ये है कि अगर ये एसबीआई रेफरेंस नंबर बोल रहा है तो ये तो तब आता है जब अपन पेमेंट कर चुके होते हैं। इसका मतलब ये कि पेमेंट आपको पहले करनी है, जब आप पेमेंट कर देंगे तब पेमेंट कंप्लीट होने के बाद एक रेफरेंस नंबर आएगा और उसको यहाँ पर भरना है। और ब्रांच कोड और ब्रांच, ये जो बैंक ब्रांच है, ये तो इन्होंने पहले से बता के रखा कौन कौन से होते हैं, ठीक है। और जनरल ईयर कब आया, ये जनरल मंथ डेट, ये सब तो मैं अभी बता रहा हूँ आपको। पाँच सौ रुपये की फीस है और ये मालूम है ना किसको भरनी है, सिर्फ उन्हीं को भरनी है, ठीक है। और यहाँ पर कुछ लिखना चाहो तो लिख सकते हो कि मुझे और कुछ जो आता हो। यहाँ पे लैंग्वेज अपनी चुन देना कौन कौन सी, यहाँ पे हिंदी इंग्लिश लिख देना और स्पीक रीड राइट कर सकते हो, सब बता देना, ठीक है। अब यहाँ पे अपलोड करना आपको, देखो फाइल साइज आपको दिख रही है, फोटो जो है आपकी सौ के बी से अंडर के बीच में होनी चाहिए और जो आपका साइन होगा वो पचास के बी से अंडर के बीच में होना चाहिए और ये जेपीजी फॉर्मेट में होगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए इनने बोला है कि जो टेंथ और टेन टेन प्लस टू की जो सर्टिफिकेट है, है ना, ये आपकी दो एमबी से कम की होनी चाहिए और ये पीडीएफ में होनी चाहिए दोस्तों, ठीक है। आपके फोटो और सिग्नेचर ये जेपीजी फॉर्मेट में थे, लेकिन अब जो बाकी डॉक्यूमेंट रहेंगे जैसे टेंथ और ट्वेल्थ, है ना, आपकी ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट और आपका कास्ट सर्टिफिकेट, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट और, और कोई सर्टिफिकेट है अगर, तो ये सब के सब पीडीएफ में रहेंगे। अब इसमें भी अंतर देखो जरा साइज में, आप देखेंगे कि शुरू के दो वाले ही सिर्फ पीडीएफ ऐसे हैं जो दो एमबी से कम के होने चाहिए, विद इन टू एमबी का मतलब दो एमबी से कम। लेकिन आप ग्रेजुएशन का, कास्ट का और एक्सपीरियंस का देखो और दूसरे वाले का देखो कोई भी, है ना, दसवीं बारहवीं को छोड़ करके बाकी भी पीडीएफ है, लेकिन वो पांच एमबी से कम के होने चाहिए, है ना। समझ गए आप मेरी बात, ठीक है ना ना। तो इनमें पांच एमबी की लिमिट देखिए, मतलब पांच एमबी से ऊपर ना होने पाए, ठीक है, और बाकी में दो, ऊपर के दो में दो एमबी की बोली गई। बस दोस्तों बाकी आखिरी में सबमिट कर देना, खत्म मामला। तो पहले पेमेंट करना, ये आप समझ गए ना, ठीक है। तो ये मैंने आपको बताया कि आ, आ, कैसे क्या होना है, ठीक है। अब चलिए हम वापस चलते हैं अपने ही आ, उसमें पीडीएफ में। तो ठीक है, ये रहा हमारा पीडीएफ, दिख रहा है आपको। तो मैंने आपको बताया ना, ये देखो ये एरो दिख रहा है लाल वाला, है ना, या लाल वाला एरो यही बोल रहा है कि पहले यहाँ जाना है और फिर क्या करना है, और फिर आपको यहाँ से अपना Graduate Engineer Trainee को चुन लेना है। उसके बाद ये अपने आप चलता जाएगा, ठीक है। ये देखो टेक्निकल ऑफिसर है जो भी इसने चुना, ये खुलेगा, याद है ना, ये वाला विंडो खुल जाता है, ठीक है। और चलो बहुत बढ़िया, है ना। फिर ये पूरा हो जाएगा जब, तो आपको एक आईडी मिलेगी, वो ये देखो पूरा एड्रेस भर दिया परमानेंट और ये सब कुछ, उसने अपनी प्राइमरी क्वालिफिकेशन ये B.E/ B. Tech बता दी वहाँ पर, ठीक है। अच्छा याद रखिए ये जो कॉलम आएगा आपका, है ना, जब आप ये पढ़ाई के लिए भरेंगे, ठीक है, कि टेंथ की पहले मालूम है ना, फिर ट्वेल्थ का भरना है, इसमें अपने ये वाला मत भर देना। ये जो भरा ना B.E/ B. Tech, एक बार जब भर दिया, प्राइमरी क्वालिफिकेशन में जो डिटेल भर दी है उसको यहाँ नहीं भरना है, ये बात साफ साफ बोली गई है, ठीक है। ये देखो लिखा है क्योंकि क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में टेंथ और ट्वेल्थ भरिए, लेकिन excluding the qualification mentioned above, लेकिन उस क्वालिफिकेशन को यहाँ पर मत भरना जो आपने ऊपर बता दी कि B.E/ B. Tech क्या थी, किस ब्रांच से थी, फर्स्ट इक्विवेलेंट कितने परसेंट मार्क्स थे, दुनियादारी सब आपने बता दिया। कॉलेज कौन सा था, ये वो, है ना, मार्कशीट नंबर बता दी, किस ईयर में पास हुए उसकी पूरी डिटेल यहाँ पर आ जाएगी लास्ट ईयर की, ठीक है। तो ये आप समझ गए होंगे। चलिए भैया, और ये देखो ये एस बी आई कलेक्ट है, तो ये तो खैर इन्फॉर्मेशन ये आपको भरनी है, तो ये दिख रहा है। अब ये देखो यहाँ पर आपको ब्रांच कोड भी मिल जाएगा, सब मिल जाएगा, ठीक है। आपको दिख रहा है ये रहा ब्रांच कोड 02714, यही भरना है। ये जो पहले वाले पोर्शन में है ना, यहीं पे भरना है 02714। और बैंक ब्रांच क्या है दोस्तों, bank branch name, sorry bank branch name ECIL, ठीक है, यहाँ पर आ जाएगा ECIL, और जो आपने भरा होगा उसका नंबर यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। और जर्नल ईयर वगैरह ये सब तो खैर शुरू हो जाएंगे ना। और ये जो आपका एसबीआई रेफरेंस नंबर होता है ना, ये हमेशा डीयू से स्टार्ट होता है, ठीक है। और ये तो किस मंथ में भर रहे हो, किस डेट में भर रहे हो, कितना अमाउंट है तो पहले से ही लिखा होगा, ठीक है। जनरल ईयर भैया बनी बात है 2022 का है, है ना। जनरल मंथ भैया कौन सा चल रहा है, ये अप्रैल है, ठीक है, तो अप्रैल लिख दिया यहाँ पे, अप्रैल लिखना पड़ेगा, है ना। और जनरल डे कौन सा है भैया, तो डेट डाल दी किस दिन, तो ये किसके हिसाब से डेट डलेगी, किसके हिसाब से मंथ होगा, किसके हिसाब से ईयर होगा, पेमेंट में। पेमेंट में जिस दिन की डेट डाली है, जिस दिन आपने वो कराया, तो उसी दिन की डेट है, उसी दिन की मंथ है, उसी तो 2022 ही है, बाकी मंथ और तो अप्रैल ही, अगर अभी भर दोगे तो अप्रैल है, है ना, 14 मई तो लास्ट डेट है, समझ गए। चलो बहुत बढ़िया, तो समझ गया ना। तो ये याद रखना एसबीआई रेफरेंस नंबर डीयू से शुरू होता है, ठीक है। बाकी ये बता रहा हूँ कि कैसे करना है वो सब कुछ, और यही मैंने बता दिया था आपको, ठीक है। और कोई एक्सपीरियंस हो तो यहाँ पर लिखना, वो एप्लीकेशन फॉर्म में मैंने आपको दिखा दिया दोस्तों, ठीक है। और बाकी यहाँ पर अपने कॉन्टैक्ट नंबर दो दो दे दीजिए, कौन कौन सा, ये याद है ना, लैंग्वेज हिंदी इंग्लिश है, देखो सब में टिक कर देना सामने वाले डब्बों में, ठीक है। ये देखो ये पूरी चीज़ें ना मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा। और इस तरह से फोटो अपलोड करनी जेपीजी में, ठीक है। और फिर आप जाओगे तो ये याद है अपने को, ये देखो दो एमबी से कम के होने चाहिए, ये, ये हमारा टेंथ है, ये हमारा ट्वेल्थ है, और फिर इसके बाद ये ग्रेजुएशन है, या बी बी टेक की जो भी डिग्री है वो पाँच एम बी से कम हो, बाकी सब पाँच एम बी से कम होनी चाहिए और पीडीएफ में होनी चाहिए। यहाँ सब कुछ पीडीएफ में है, फोटो और सिग्नेचर वो हमारे जेपीजी फॉर्मेट में है, ठीक है, जेपीजी फॉर्मेट में। और फोटो जो है वो सौ के बी से नीचे की हो और जो सिग्नेचर है वो पचास के बी से नीचे का हो, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। और आखिरी में ये एक ऐसा विंडो खुल सकता है आपके सामने, है ना, तो उसमें यस करके आगे बढ़ जाना, सब कुछ चेक करके, ठीक है। और ये देखो ये पूरा भर जाएगा तो ऐसा विंडो खुलेगा, यहाँ पर लिखा होगा प्रिंट और व्यू, उसको क्लिक करना है और सेव कर लेना, ठीक है। और फिर कहीं भी जाकर के प्रिंट निकलवा लेना, और ये प्रिंट निकलवाने के बाद इसकी कॉपी भी निकलवा लेना, ये आपको लेकर के जानी पड़ेगी, याद रखिए, ठीक है। तो वहां पर ये ओरिजिनल प्रिंट देना पड़ेगा। ऑनलाइन तो भर रहे हो, ऑनलाइन के बाद प्रिंट निकालना है, प्रिंट तो भूलना मत, प्रिंट तो निकालना ही पड़ेगा, क्योंकि इंटरव्यू में जब जाओगे तो उससे पहले डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में वो आपका एप्लीकेशन ये देखेगा। देखो दो चीजें, एक एप्लीकेशन प्रिंट आउट पूरा देखेगा उसमें, है ना, उसकी फोटोकॉपी भी अलग से रख लेना, और प्रिंट आउट में अपना साइन कर देना जहां पे लिखा हो कैंडिडेट सिग्नेचर, ठीक है, ये कर दिया। और इसी के साथ ये तो एप्लीकेशन देखेगा ही देखेगा, और एप्लीकेशन फी की भी कॉपी देखेगा, वो जो याद है ना एसबीआई का से जो आप भरोगे तो उसका भी तो निकलेगा एक प्रिंट, तो वो भी देखेगा, ठीक है, तो वो भी लेकर के जाना है, है ना, और उसमें भी साइन कर ही देना आपने। चलो ठीक है साहब, ठीक है। और बाकी आप इसमें ये आप देख ही रहे कि इसमें डेट ऑफ एडवर्टाइजमेंट डाल के, पोस्ट आईडी डाल के, कैंडिडेट आईडी डाल के, डेट ऑफ बर्थ डाल करके आप बाद में भी उसको निकाल सकते हो। जैसे मान लो अभी फॉर्म भर दिया लेकिन बाद में निकालना, तो बाद में निकालने के लिए आपको लगेगा कि एडवर्टाइजमेंट नंबर क्या है उसका, पोस्ट आईडी क्या है, कौन से पोस्ट आईडी के लिए किया है, और कैंडिडेट आईडी, ये तो खैर सब एप्लीकेशन में मिल जाएगा आपको, पूरी डिटेल मिल जाएगी, है ना। जैसे मान लो अभी आपने भर दिया पूरा, लेकिन आप बाद में निकालना चाहते हो तो ये सारी डिटेल आपको निकालनी है, ये कहाँ मिलेंगी, आपके एप्लीकेशन फॉर्म में मिल जाएंगी, ठीक है। तो कभी भी प्रिंट कर सकते हो आप, ये बोला जा रहा है, ठीक है। और बस दोस्तों इसमें इतना ही था। चलिए अब आगे चलते हैं इसी के साथ। अब कैसे अप्लाई करना है ये भी मैं बता देता हूँ आपको, ठीक है। इंपॉर्टेंट पॉइंट जैसे कि आ, ये सबसे ऊपर तो चले हम पहले, यहाँ एकदम से आए हुए हैं, ठीक है। अरे गो दो मत भैया, चलो ये देखो अब आपको दिख रहा है हाउ टू अप्लाई में क्या करना है, इस वाले पे जाना है, ठीक है। जैसे मैंने बताया ना वो लिंक मैं दे दूंगा, ठीक है, इसके लिए परेशान मत हो, यहाँ पर वो मुद्दा है ही नहीं, ठीक है। तो इसको छोड़ो, ये तो मैंने आपको बता ही दिया पूरा, ठीक है। और ये देखो साफ साफ लिखा है after completing online application process, पूरी कंप्लीट होने के बाद candidate is assigned a system generated application number. जब फॉर्म भर दोगे तो बनी बात है कि एप्लीकेशन नंबर आ ही जाएगा। टेक प्रिंट आउट, है ना, पूरा प्रिंट आउट निकाल लो। अब ये देखो साफ साफ बोला प्रिंट आउट निकालने के बाद साइन करो प्रिंट आउट पे, है ना, जो एप्लीकेशन फॉर्म का निकला है प्रिंट आउट उस पर साइन कर दो अपने जो भी है, और अपनी एक रिसेंट पासपोर्ट साइज फोटो लगा देना जो तीन महीने से ज़्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। और ये कर दिया आपने। इसके बाद क्या करना है, आपको इसका प्रिंट निकाल लेना है, ठीक है। इसका प्रिंट सॉरी इसकी फोटो कॉपी करनी है और फोटो कॉपी पे भी अपने साइन कर देना। तो फोटो कॉपी जो होगी ये होगी अटेस्टेड, ठीक है, इसे अटेस्टेड कहते हैं, समझ गए। तो प्रिंट आउट ओरिजिनल में भी रहेगा, ध्यान सुन लो, ओरिजिनल निकलेगा, ओरिजिनल में आपको फोटो चिपकानी है, फोटो चिपकाने के बाद उसमें साइन करनी है और फिर इसके बाद इसकी फोटोकॉपी करनी है, ठीक है। इसके बाद इसकी फोटोकॉपी करनी है और फोटोकॉपी में फिर अपने साइन कर देना, तो इसे सेल्फ अटेस्टेड कहते हैं। और ये भी जाएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में और ओरिजिनल भी जाएगा आपकी फोटो और साइन के साथ, और ना, और इनकी जो फोटोकॉपी निकाली इसमें साइन भी होना चाहिए ताकि ये सेल्फ अटेस्टेड है, तो ये भी जाएगा, समझ गए आप, ठीक है, शाबाश, है ना। और याद रखिए अब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में सब कुछ जाएगा, ठीक है। सेल्फ अटेस्टेड कॉपी क्या करेंगे, डॉक्यूमेंट ये तो निकाल लिया प्रिंट आउट, है ना, इसका फोटोकॉपी भी कर लिया, फोटो और साइन लगा करके, और फोटोकॉपी भी, भी साइन कर दिया। इसके अलावा सेल्फ अटेस्टेड कॉपीज बहुत सारी चीज़ों के, जैसे टेंथ के, क्योंकि डेट ऑफ बर्थ में टेंथ आता है, ट्वेल्थ आता है, ये होगा, एजुकेशन क्वालिफिकेशन जितने सबके लगेंगे, एक्सपीरियंस कोई है, कास्ट है, और अगर हैंडीकैप हो तो आपके सर्टिफिकेट है, तो सर्टिफिकेट का ओरिजिनल भी लेकर के जाना, उसको फोटोकॉपी भी लेके जाना, और फोटोकॉपी में अपना साइन सबको करना है, यही होता है सेल्फ अटेस्टेड। तो जितने भी आप लेकर के जाएंगे सब आपको दिखाना ही पड़ेगा, समझ गए। फोटो वगैरह आपके जिस फॉर्मेट में होनी चाहिए वो मैंने बता दिया है, ठीक है। और इनके लिए ही फीस है, ये आपको पता है, बाकी तो इससे छूटे हुए हैं फीस से, उनको कुछ भी नहीं देना है इसमें, ठीक है। और यहाँ पर ठीक है, अभी देखो साफ साफ लिखा है, कि the photocopy of application fees, application की जो फीस है उसकी भी फोटोकॉपी लगेगी, ठीक है, at the time of the document verification, समझ गए। तो वहां पर वो लगेगा, इसलिए उसको लेकर के ही जाना, उसको छोड़ मत देना धोखे से भी। और अब ये देखो, candidate shall possess valid GATE score card, उसके पास GATE स्कोर कार्ड वैलिड होना चाहिए, है ना। GATE स्कोर उन वही लोग एलिजिबल हैं जो 2022 का स्कोर कार्ड रखते हैं, है ना। The candidate should apply once, एक ही बार फॉर्म भरिए, मल्टीपल एप्लीकेशन नहीं भर सकते, रिजेक्ट हो जाएंगे, समझ गए। चलिए भैया अगली भी बात कर लेते हैं। अब मेथड ऑफ सिलेक्शन पे बात कर लेते हैं, कैसे सिलेक्शन होगा। तो इनका जो सिलेक्शन मेथडोलॉजी है वो दो स्टेज में बनी हुई है, ठीक है। एक सेकंड इसको मैं दूसरा ले लूँ। दो स्टेज पे बनी हुई है। एक स्टेज इनका आ, कैसे सिलेक्शन करेंगे आपका, मार्क्स देखेंगे आपके GATE स्कोर कार्ड के, और दूसरा आपका पर्सनल इंटरव्यू, समझ गए। इन्हीं को जोड़ करके मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी, मैंने आपसे पहले ही बताया, ठीक है। अब ये देखो GATE स्कोर क्या मतलब कि short listing of candidate for personal interview will be done in order of merit based on the marks. मतलब आपके आपको जो शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा, जैसे फॉर्म भर दिया तो GATE स्कोर का कार्ड भी डाल दिया, सब डाल दिया, सब मेंशन कर दिया। अब आपके जितने नंबर है सब उनको पता है, तो ये क्या करेंगे, नंबर के हिसाब से ही एक कैंडिडेट को शॉर्टलिस्ट करेंगे और जिनको शॉर्टलिस्ट करेंगे उन्हीं को पर्सनल इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। ये आप समझ गए। चलिए बहुत बढ़िया। और कितने बंदे बुलाए जा रहे हैं, एक वन इस टू फोर, मतलब एक पोस्ट के लिए चार बंदे बुलाए जा रहे हैं, इसका आपको ध्यान रखना है। In case of more than one candidate having same GATE score, मान लो कि अब क्या होता है, कई बार दो बंदे ऐसे होते हैं जिनके GATE score card same same हो जाते हैं, तो ऐसे हालात में क्या करेंगे, जिसने बीटेक में ज्यादा परसेंट लिया, परसेंटेज लिया होगा उसको हम सिलेक्ट कर लेंगे। आप समझ गए होंगे मेरी बात, ठीक है। तो भाई पर्सनल इंटरव्यू के लिए सिर्फ उनको बुलाया जाएगा, शॉर्टलिस्ट हो जाएंगे GATE के स्कोर कार्ड के बेस पे। और ये कितना मेरिट बनाते हैं GATE स्कोर कार्ड का, कितना मतलब किस नंबर को पायदान बनाएंगे, ये तो भाई इन्हीं के ऊपर है, ठीक है। तो इसमें आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। तो पर्सनल इंटरव्यू में पार्ट, पार्ट होने से पहले आ, आपका पर्सनल इंटरव्यू में आप तभी बैठ पाएंगे जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और वो सही पाया जाएगा तभी, ठीक है। डेट टाइम वेन्यू वगैरह सब आपको ये एसएमएस या मेल कर देंगे, ठीक है। और हैदराबाद में ही इंटरव्यू होगा, ये तो मैं आपको बता चुका हूँ पहले ही, ठीक है। और फाइनल मेरिट जो है ये आपकी GATE के स्कोर कार्ड पे और पर्सनल इंटरव्यू पे ही निर्भर करती और किसी पे नहीं, ठीक है। तो इसने साफ साफ बोला जो वेटेज है GATE स्कोर कार्ड और इंटरव्यू का फिफ्टी फिफ्टी है, मतलब समझ जाओ कि आधा आधा है, है ना। तो जितना इस पे निर्भर है उतना ही आपके पर्सनल इंटरव्यू पे निर्भर है, ठीक है। और बस बढ़िया है, चलो भाई ये भी आप समझ गए। अब देखो क्लैरिफिकेशन ऑन रिक्रूटमेंट, रिक्रूटमेंट के प्रोसेस में कोई भी क्लैरिफिकेशन चाहिए आप इसमें मेल करके तुरंत पूछ लो, ठीक है। और कोई दूसरा तरीका नहीं इनसे कम्युनिकेट करने का। ये किस मामले में, अगर आपको रिक्रूटमेंट से जरूरी कोई चीज़ है तो इससे पूछ सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको जो है लेकर के जाने हैं। और ये देखो इनको ध्यान से, ये आपको प्रोड्यूस करने हैं इन ओरिजिनल, है ना, इन ओरिजिनल भी लेकर के जाने हैं विद, साफ बोला ना, प्लस सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपीज, मतलब ये ओरिजिनल भी जाएंगे, इनकी फोटोकॉपीज भी होंगी, फोटोकॉपीज में आपका साइन होगा, तभी इनको कहा जाता है क्या, सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी, ठीक है।
और ये पर्सनल इंटरव्यू से पहले होगा। तो क्या क्या है भैया, ऑनलाइन रजिस्टर्ड ये जो एप्लीकेशन फॉर्म है ना, duly signed with colour photograph चिपका हुआ होना चाहिए, ठीक है, और इसकी फोटोकॉपी भी रहेगी। ऑल ओरिजिनल सर्टिफिकेट जैसे कि डेट ऑफ बर्थ टेंथ की और कोई क्वालिफिकेशन है या लेटेस्ट कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए आपका, ठीक है। छः बताऊंगा अभी कितना, पी डब्ल्यू फिजिकली हैंडीकैप का होना चाहिए, जम्मू एंड कश्मीर के अगर डोमिसाइल हो और एज का रिलैक्सेशन, क्योंकि मालूम है ना इनको पाँच साल की छूट मिल रही है तो उसके लिए दिखाना पड़ेगा ना डोमिसाइल है वहाँ के, तो उसका सर्टिफिकेट चाहिए होगा। GATE score card, GATE admit card, ठीक है, और कॉल लेटर, क्योंकि इन्होंने कॉल लेटर भेजा होगा आपको तभी तो आप जा रहे हो ना वहाँ हैदराबाद, तो कॉल लेटर भी चाहिए, उसका प्रिंट भी निकाल लेना, समझ गए। और क्या चाहिए मैं बताता हूँ यहाँ पे, अगर कोई बंदा है कहीं किसी सरकारी महकमे में है और यहाँ पर ज्वाइन करना चाहता है तो उसको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट एनओसी देना पड़ेगा भैया, जो उसके बॉस उसको साइन करके देंगे कि हमें कोई आपत्ति नहीं है, ये बंदा हमारा यहाँ आके पेपर दे रहा है, ठीक है। और, और ये एक लास्ट है कि भाई जो एप्लीकेशन फीस आपने जमा करी है उसकी कॉपी चाहिए, है ना, रेमिटेंस, तो उसका भी प्रिंट निकाल लेना, आप चाहे ऑनलाइन जमा करिए चाहे ऑफलाइन किए हो, ठीक है, समझ गए आप। इतनी सारे डॉक्यूमेंट आपके जाएंगे, ये आपको ध्यान रखना है, है ना। चलिए, और ये रहा दोस्तों आ, किस तरह से करना है आपको, है ना। तो ये जो लिंक दिख रही है ना आपको, ये इस पे जैसे ही क्लिक करोगे आप तो आपके सामने ये पेज खुलेगा, ठीक है। कौन सा वाला पेज खुलेगा, ये वाला, ये ये जो दिख रहा है ये वाला पेज खुलेगा आपके सामने, ठीक है। इसमें क्या करना है, यहाँ पर बस ऐसे टिक करना और प्रोसीड पर बटन दबा देना, ठीक है। अब आगे बढ़ जाओगे आप, ठीक है। तो आपके सामने ये ऐसा कुछ विंडो ओपन हो जाएगा, इसमें आपको सीधे यहाँ पर जाना है, क्लिक करोगे तो जो पेज खुलेगा वो ये रहा, ठीक है, ये इस तरह से पेज खुल जाएगा। अब यहाँ पर आपको सिलेक्ट पेमेंट कैटेगरी कैसे करनी है, अपना नाम लिख देना, mobile number, post applied for, किस पोस्ट के लिए अप्लाई किया है, है ना, जैसे कि Graduate Engineer Trainee वहाँ पे लिखा जाएगा, जिसको जैसे नीचे करोगे तो लिखा जाएगा। पाँच सौ रुपये की फीस देनी है, कुछ मार्क्स वगैरह लिखना लिख दो, और फिर इसको भी भर दो नाम और अपना डेट ऑफ बर्थ। मालूम है यही सबसे पहला काम है, सबसे पहले आपको इसी लिंक पे जाना है। मैं ये सबसे लिंक सबसे ऊपर रखूंगा, ठीक है। जो भी भर रहे होंगे एसबीआई के, सबसे पहले इसको भरना। अब देखो मैं बता रहा हूँ ना कैसे आएगा, देखो आपने ये पूरा भर दिया है ना, इसके बाद आप ये नंबर यहाँ पर लिख देना पूरा का पूरा और सबमिट कर देना। सबमिट करोगे तो आपके सामने ये आएगा कौन से मोड से करना चाहते हैं, है ना, ये वो दुनियादारी यूपीआई से करना, यूपीआई से कर दो, कैसे करना है, क्रेडिट, एटीएम, बीटीएम जो भी है, ठीक है, सब यहाँ पर जो भी है चुन लोगे आप। मान लो ऑनलाइन आपने किया, सबमिट हो जाएगा, आपका कार्ड डिटेल मांगेगा, सब हो जाएगा। जैसे सबमिट हो जाएगा आपके सामने ये e receipt for State Bank collect payment, ये सामने आपको दिख रहा है, एक रेफरेंस नंबर सामने आ गया डी यू, ये वाला, यही वहां पर भरना है फॉर्म में, तो समझ गए ना। तो वो कैसे भरोगे, जब आपके पास ये होगा तब तो भरोगे, समझ गए ना। तो ये आ गया है ना। अब इसमें सभी कुछ रहता है, इसमें डेट वगैरह, ये देखो, ये देखिए डेट, ये ये महीना हो गया है, यहाँ पर सन लिखा होगा, ये डेट लिखा होगा, तो यहाँ से ही सब कुछ कॉपी करना है, कुछ भी नहीं करना है, समझ गए। तो ये तो किसी का ये 2017 का ये मत देख लेना, आप जो भरोगे ना उसमें डेट लिखी जो आएगी वो भरना है आपको, ये नहीं कि यहाँ उठा के भर दी उसमें, ठीक है। और बस हो गया, बस बात खत्म हो जाती है यहाँ पर कि क्या क्या पेमेंट है। ये देखो, ये पूरा एसबीआई कलेक्ट नंबर जो जनरेट हुआ है कंप्लीशन सर्टिफिकेट पेमेंट में, कैंडिडेट को फिल करना है ऑनलाइन एप्लीकेशन में, जहां पर बैंक रेफरेंस लिखा गया है उस फील्ड में। चलिए ठीक है। और ये जो है भैया ये ऑफलाइन के लिए है, जो मतलब चालान निकलवाना चाहते हैं तो उनको, उनके लिए भी ऐसी, तो उनका ये कुछ निकलेगा इस तरह से चालान पूरा प्रिंट आउट, ठीक है, तो वो इससे ऐसे भर सकते हैं। चलो बहुत बढ़िया।
तो हम समझ गए भैया कैसे करना है। अब रिजर्वेशन की बात करें दोस्तों तो मैंने आपको बताया है कि रिजर्वेशन भैया एज पर द रूल मिलेगा ही। अब देख लीजिए कितनी कितनी पोस्ट किसके लिए है, ठीक है। ईडब्ल्यूएस जो इकोनॉमिक वीकर सेक्शन होता है, ईडब्ल्यूएस कौन होते हैं दोस्तों? ये जनरल वाले होते हैं। जनरल कैटेगरी का ऐसा परिवार जिसकी सालाना आय आठ लाख रुपए से कम होती है उसे ही हम ईडब्ल्यूएस कहते हैं। इनके लिए सरकार ने दस परसेंट का आरक्षण रखा हुआ है, ठीक है। ओबीसी में भी आपने देखा होगा एक होता है क्रीमी लेयर और एक होता है नॉन क्रीमी लेयर, ठीक है। तो ओबीसी में जो आप आरक्षण देखते हो ना वो सिर्फ क्रीम नॉन क्रीमी लेयर के लिए होता है, कभी भी क्रीमी लेयर के लिए नहीं होता। तो ये नॉन क्रीमी लेयर कौन है? ओबीसी का ऐसा परिवार जिसकी सालाना आय आठ लाख रुपए से कम होती है उसे नॉन क्रीमी लेयर कहते हैं, जिसकी आठ लाख रुपए से ऊपर ऊपर होती है उसे क्रीमी लेयर कहते हैं। तो जहां पर भी ओबीसी देखते हो वो सिर्फ इनके लिए होता है। तो ये कहाँ जाते हैं सर ये वाले ओबीसी? इनको जनरल कैटेगरी की तरह ट्रीट किया जाता है। किस तरह से ट्रीट किया जाता है साहब? इनको इनको जनरल कैटेगरी की तरह ट्रीट किया जाता है, है ना। तो इसीलिए इनको फीस जमा करनी है। अब देख लीजिए यहाँ पर क्या है, तो अनरिजर्व के लिए बीस पोस्ट खाली चालीस में से, ईडब्ल्यूएस के लिए तीन पोस्ट खाली है, ओबीसी के लिए तेरह है, और ये मालूम है ना नॉन क्रीमी लेयर है, और एससी के लिए तीन है और एसटी के लिए एक है। अब देखिए यूआर को छोड़ दो, बाकी सब आरक्षण होते हैं। अब जितने भी आरक्षण होते हैं इन सबके सर्टिफिकेट लगते हैं, और सर्टिफिकेट जो है इनके भैया ओरिजिनल भी चाहिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में, और इनकी फोटोकॉपी भी करा लेना, फोटोकॉपी में साइन भी कर देना ताकि सेल्फ अटेस्टेड हो जाए। ये मैंने बार बार बता दिया आपको, ठीक है। और जो भी छूट मिल, अब ये देखो मैंने कहा था ना आपसे, हाँ ये रहा, ये मार्क्स मिल गया। तो यूआर के लिए जो बी में फर्स्ट क्लास चाहिए था वो 65% है बी बी टेक में आपने जो भी किया हो, और अगर S C S T candidate है तो उसके लिए सेकंड क्लास है, और मतलब उसको पचपन परसेंट चाहिए, मतलब दस परसेंट कम है, समझ गया ना। जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए पैंसठ परसेंट चाहिए उनको अपनी डिग्री का परसेंटेज, और यही छूट मिल जाती है एस सी एस टी को, इनको पचपन परसेंट चाहिए, ठीक है, दस परसेंट का पूरा मार्जिन है। चलिए साहब आगे चलते हैं, चलो। और अब ये आता कुछ जनरल इंस्ट्रक्शन दोस्तों जो आपको फॉलो करना है, इनमें यही वही बात बता दी गई है कि पाँच सौ रुपीज़ किस किस को देनी है वो बताया आपको, है ना, और किस किस को छूट मिली है भाई एस सी एस टी और हैंडीकैप लोगों को, और जो ECIL के एम्प्लॉय हैं रेगुलर उनको छूट दी गई है। चलो भाई आगे बढ़ जाओ, आगे बढ़ जाओ। जो फॉर्म है वो सिर्फ ऑनलाइन ही लिए जाएंगे, ठीक है, कहीं पर भी आपको पोस्ट किया जा सकता है, आपको स्लीपर का आने जाने का चार्ज दिया जाएगा हैदराबाद तक का, ठीक है, उसको आपको ध्यान रखना, लेकिन वो तभी होगा जब आप अपने डॉक्यूमेंट प्रूफ दिखाएंगे कि भाई टिकट दिखाना पड़ेगा, ऐसे नहीं मिल जाता है। कोई भी क्वेरी होने पर आप इसमें मेल कर दीजिए, है ना, सारी चीज़ें आपसे मेल के थ्रू ही बात करेंगे, यही यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। मैं आपके लिए एक एक चीज़ पढ़ रहा हूँ दोस्तों, आपके लिए कुछ भी नहीं छोड़ रहा हूँ मैं, ठीक है। सिर्फ इंडियंस लोग ही अप्लाई कर सकते हैं, ये भी इसमें लिखा हुआ था, ठीक है। चलिए और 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 सबसे ऊपर एक बार देख लेता हूँ, कुछ छूटा तो नहीं आपको बताने में, है ना। और यहाँ पे देखो ये वाले पॉइंट में ये क्या क्या बोला गया, इनने बोला कि जो भी हैं ये एस सी एस टी जो भी आरक्षण वाले हैं, इन सबको जो है अपने सबमिट करने पड़ेंगे सर्टिफिकेट, है ना, जो छः महीने से ज़्यादा पुराने नहीं चाहिए। अब इसका मतलब छः महीने से ज़्यादा वाकई पुराने नहीं होने चाहिए, और किस फॉर्मेट में होंगे, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के जो फॉर्मेट होते हैं ना उसमें होंगे, ठीक है। वो फॉर्मेट लगेगा तो मैं आपको दिखा दूंगा कि कहाँ है वो फॉर्मेट, साइट पे ही पाया जाता है, ठीक है, तो उसमें परेशान नहीं होना। चलिए भाई अब यहाँ पर आ जाइए। ये है दोस्तों कि आ, भाई कोई क्वेश्चन है, फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन है कि कई लोग के पास क्वेश्चन होते हैं, तो आपको ध्यान रखना है कि कई बार आपका फॉर्म नहीं भरा था, उसकी वजह होती है कि जो आपका गूगल क्रोम या फायरफॉक्स ब्राउजर है वो अपडेट नहीं है, तो उसको पहले अपडेट कर लेना, ठीक है। और कई बार तो इसलिए भी हो जाता है क्योंकि आपकी जो स्क्रीन का रेजोल्यूशन है वो सही सेट नहीं होता, तो उसको हमेशा बारह सौ अस्सी इंटू सात सौ बीस है ना, ये स्क्रीन का रेजोल्यूशन इसको सेट कर लेना, इसको अपडेट कर लेना, तभी आप फॉर्म भर पाएंगे, ठीक है। मैं अभी नंबर देने वाला हूँ आपको, सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो नंबर है। और ये देखो, ये तो बार बार बताया कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट ले आने, तो मैंने आपको बता दिया कि अगर आप कहीं जैसे जम्मू कश्मीर का तो डोमिसाइल सर्टिफिकेट लगेगा, है ना, फोटोकॉपी ऑफ कोई बंदा एक्स सर्विसमैन है तो उसका डिस्चार्ज सर्टिफिकेट देना पड़ेगा, सर्विस बुक की लगेगी कॉपी यहाँ पर, ठीक है। पीडब्ल्यूडी की जो लगती है भैया पर्सनल डिसेबिलिटी का सर्टिफिकेट वो दिखाना पड़ेगा, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया देती है वो, है ना। और photocopy of latest caste certificate और इसका ओरिजिनल भी S C S T O B C का सबका, फोटोकॉपी ऑफ टेंथ ट्वेल्थ सबकी एजुकेशन कॉपी की ओरिजिनल और कॉपी, ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म का भी चाहिए, प्रिंट भी चाहिए, इसी कॉपी भी चाहिए, और ऑनलाइन एप्लीकेशन फ़ी जो भरी है आपने उसका भी इनको प्रिंट भी चाहिए और सब कुछ चाहिए, समझ गए। तो ये मैंने आपको बता दिया भैया, चलिए साहब, है ना। और यहाँ पर देखिए प्रिंट कैसे करना है तो मैंने बता दिया आपको, आप अपना एडवर्टाइजमेंट नंबर डाल दो, पोस्ट नेम डाल दो, एप्लीकेशन नंबर डाल दो, डेट ऑफ बर्थ डाल दो, है ना, और मतलब लॉगिन करो और कभी भी प्रिंट निकालो, लेकिन लास्ट डेट से पहले पहले आपको प्रिंट निकालना है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। और यहाँ देखिए अगर अटक गए हैं कहीं पर भी, अब ये सबसे इंपॉर्टेंट स्लाइड है, यहाँ पे आप देख सकते हो। आप एक तो ये नंबर ले लो भैया, ठीक है, साढ़े नौ से चार के बीच में कोई भी DOUBT है ना आपको, कोई भी DOUBT है, देखो एनी DOUBT, कुछ भी हो, कोई भी क्वेरी हो, हम यहाँ पे सर्विस देने के लिए मौजूद हैं। आप कॉन्टैक्ट करिए इस नंबर पर, और ये ठीक है, फोन पर ज़्यादा अच्छे से बात हो सकती है। कॉन्टैक्ट नंबर ये रहे भैया, इस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो आप साढ़े नौ से चार के बीच में, ठीक है। और नहीं तो आप मेल कर दो, इस पर आपसे बात हो जाएगी, समझ गए। हम लोग आपसे इसी से जुड़ेंगे, तो आप इससे बात कर सकते हो। चलो भाई, और सौ के बी फोटो की साइज मैंने बता दी, सौ के बी से नीचे होनी चाहिए, साइन की सौ पचास के बी से पचास के बी से नीचे होनी चाहिए, ठीक है। फर्स्ट क्लास का मतलब ये होता है साठ से लेकर के उनहत्तर परसेंट तक, इसे फर्स्ट क्लास कहते हैं। तो जहां पर पैंसठ परसेंट लिखा है वहां पे साठ परसेंट वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि फर्स्ट क्लास बोला है उन्होंने। चलिए ठीक है, और ये देखो सब बताया ना अपने स्क्रीन के रेजोल्यूशन को इतना कर लो, एक हज़ार चौबीस इंटू सात सौ बीस, ठीक है। और ये देखो ब्रांच कोड मतलब ये वाला, और ब्रांच नेम ECIL और एस बी आई कलेक्शन मतलब मालूम है ना, पेमेंट में जो लिखा रहता है ऊपर वो हमें मिल जाएगा, ठीक है। और ये मैंने बता दिया कि दसवीं बारहवीं की जो मार्कशीट्स हैं वो जेपी वो पीडीएफ में रहेंगी, जब आप अपलोड करेंगे जब तो दो एमबी से कम होनी चाहिए। और बाकी जो भी अपने पास एक्स्ट्रा, चाहे डोमिसाइल हो, एक्सपीरियंसड हो, S C S T O B C या फिजिकली हैंडीकैप या इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के सर्टिफिकेट, इकोनॉमिक वीकर सेक्शन वालों को इनकम एंड एसेट सर्टिफिकेट दिखाना पड़ता है, पीडब्ल्यूडी वालों को मेडिकल सर्टिफिकेट दिखाना पड़ता है, तो इनके सर्टिफिकेट है ये बिलो पाँच पाँच एम बी चलेंगे, है ना। चलिए भाई, ठीक है दोस्तों, तो इतनी सी बात थी जो मुझे आपको बतानी थी, ठीक है। और लगे तो मैं आपको एक बार इनकी साइट पर दिखा देता हूँ कि कहाँ पर जो है, है ना, एक सेकेंड रुकना, ये जो है, हम्म, ये पता नहीं क्यों दिक्कत दे रहा है, ठीक है रुको ज़रा एक सेकेंड, मैं देखूँ ज़रा एक बार फिर से।
है ना। अच्छा इधर से चले जाते हैं, ठीक है। पता नहीं कुछ शायद टेक्निकल प्रॉब्लम आ रही है, पर जो भी है, पर जो भी है, ठीक है दोस्तों, समझ गए। मैं आपको लिंक दे रहा हूँ, आप परेशान मत हो, है ना। होता रहता है सब कुछ, कभी-कभी अटक जाती है चीज़ें, है ना, क्या करें, टेक्निकल चीज़ें हैं, ठीक है। खैर दोस्तों आप तो समझ गए ना, मैंने आपको सब कुछ ओरिजिनल लिखा है, लिंक मैं आपको सारी प्रोवाइड कर रहा हूँ, ठीक है। आपको सिर्फ इतना करना है कि आपको इसको जाकर के अप्लाई करना है। कहीं पर भी अटक जाए आप मैसेज करिए, आपको पता है मैं कमेंट का जवाब जरूर देता हूँ। डिस्कशन विद Manoj में ऐसा नहीं होता कि मैं सिर्फ यहाँ से बता करके छोड़ देता हूँ, मैं आपको ज़रूर से ज़रूर उसकी, अ, पूरे DOUBT जरूर क्लियर करता हूँ, ठीक है दोस्तों। तो आपने मुझे सुना, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, है ना। यूं ही मिलेंगे, और चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन अपने लिए प्रेस करिए ताकि आपसे कोई Notification या कोई इन्फॉर्मेशन छूट ना जाए, ठीक है। तो बस जय हिंद दोस्तों, अपना ख्याल रखो और कोई भी पोस्ट को छोटा या बड़ा मत समझो। मैं अभी एक और, अ, अ, फॉर्म के बारे में थोड़े समय के बाद अभी, अ, मतलब आज ही शायद एक और, अ, वीडियो डाल दूंगा, उस वीडियो को देख लेना, ठीक है। और देखिए कई कई बार क्या होता है, मेरे पास ऐसे DOUBT आते हैं कि हम इस पोस्ट के लिए सर एलिजिबल नहीं हो रहे हैं, इसमें ये मांगा, तो कोई दिक्कत नहीं ना, उसके नीचे की पोस्ट देखो, मैंने कोई कमी छोड़ी है क्या अपनी तरफ से? आप अपने अंदर कमी क्यों ढूंढ लेते हो? आपको अपने अंदर कमी नहीं ढूंढनी है, ठीक है। हम कमी को पूरा करने पर यहाँ पर बात करने के लिए आए हैं और आप कमी पर बात करने लगते हैं। कमी को कम करने की बात की जाए तो ज्यादा बेहतर है। सर ठीक है, मैं यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकता, मैं यहाँ पर अप्लाई करने जा रहा हूँ, ठीक है, ऐसी बातें बोलिए ना आप, ठीक है। ये मत सोचिए ना कि सर यहाँ पर मैं एलिजिबल। अब हम जब आपको पता है कि वहां पर कोई ऐसा कंप्यूटर का सर्टिफिकेट मांग लिया गया है और मेरे पास वो चीज नहीं है, तो बात ही खत्म हो गई ना। आपकी चिंता किस बात की है, है ना। क्या रोते रहना आपका काम है? क्या आप रोना बहुत पसंद करते हो कि मेरे पास नहीं है, नहीं नहीं है, आ जाएगा ऐसे करने से? अरे नहीं भैया, या तो देखो दो तरह के लोग होते हैं, जो नहीं है या तो उसको हासिल करने पहुंच जाओ, शुरू कर दो हाथ से, ताकि अगले VACANCY तक वो हासिल हो जाए, अगर उसी में जाना है तो, है ना। और अगर वो नहीं है तो तत्काल रूप में सोचो ना कि अभी आपके पास क्या चीज हासिल की जा सकती है, उस अपॉर्चुनिटी पर ध्यान लगाइए, कौन सी अपॉर्चुनिटी आपको फिट बैठ रही है इस पर देखिए। देखिए आप कहाँ फिट हो पा रहे हैं ये ढूंढने के बजाय ये देखो कौन सी VACANCY मुझे फिट कर लेगी अपने अंदर। अभी एंटर तो हो धीरे से, फिर बहुत सारी चीजें हो जाती हैं। तो रोने के बजाय ना गाना शुरू करिए, है ना। रोना बहुत बेकार चीज है, गाना शुरू करिए, गाना ज्यादा अच्छी चीज है, ठीक है। गाइए कि भाई मैं इसमें अप्लाई कर सकता हूँ, ये कर सकता हूँ, वो कर सकता हूँ। कुछ ऐसे मैसेज भी अगर मुझे मिले कमेंट सेक्शन में तो बहुत अच्छा लगेगा मुझे, ठीक है। बाकी आपके सारे DOUBT हमेशा की तरह रिप्लाई मैं जरूर करता हूँ, ये आपने देखा है, ठीक है दोस्तों। मिलेंगे अगले किसी उसमें, है ना, बहुत ज्यादा बात हो जाएगी नहीं तो। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, और सुरक्षित रहिए और बस सफल होइए, और मुझे जरूर बताइएगा।